यीशु के नाम की महिमा हो। प्रेरितों 24 अध्याय 10 से लेकर 27 तक वचन पढ़ेंगे और हम मनन करेंगे। जब हाकिम ने पौलुस को बोलने का संकेत किया तो उसने उत्तर दिया, मैं यह जानकर कि तू बहुत वर्षों से इस जाति का न्याय कर रहा है, आनंद से अपना प्रत्युत्तर देता हूँ। तू आप जान सकता है कि जब से मैं यरूशलेम में आराधना करने को आया, मुझे बारह दिन से ऊपर नहीं हुए। उन्होंने मुझे न मंदिर में, न आराधनालय में, न नगर में किसी से विवाद करते या भीड़ लगाते पाया, और न तो वे उन बातों को जिनको जिनका वे अब मुझ पर दोष लगाते हैं तेरे सामने सच प्रमाणित कर सकते हैं। परंतु मैं तेरे सामने यह मान लेता हूँ कि जिस पंथ को वे कुपंथ करते हैं उसी की रीति पर मैं अपने बाप दादाओं के परमेश्वर की सेवा करता हूँ, और जो बातें व्यवस्था और भविष्यद्वक्ताओं की पुस्तकों में लिखी है उन सब पर विश्वास करता हूँ, और परमेश्वर से आशा रखता हूँ जो वे आप भी रखते हैं कि धर्मी और अधर्मी दोनों का जी उठना होगा। इससे मैं आप आप भी यत्न करता हूँ कि परमेश्वर की और मनुष्य की ओर मेरा विवेक सदा निर्दोष रहे। बहुत वर्षों के बाद मैं अपने लोगों को दान पहुँचाने और भेंट चढ़ाने आया था। उन्होंने मुझे मंदिर में शुद्ध दशा में बिना भीड़ के साथ और बिना तंग करते हुए भेंट चढ़ाते पाया। हाँ, आसिया के कई यहूदी थे, उनको उचित था कि यदि मेरे विरोध में उन उनके पास कोई बात हो तो यहाँ तेरे सामने आकर मुझ पर दोष लगा दे। या ये आप ही बताए कि जब मैं महासभा के सामने खड़ा था तो उन्होंने मुझमें कौन सा अपराध पाया, इस एक बात को छोड़ जो मैंने उनके बीच में खड़ा होकर पुकार कर कही थी, मरे हुओं के जी उठने की विषय में आज मेरा तुम्हारा सामने मुकदमा हो रहा है। फेलिक्स ने जो इस पंथ की बातें ठीक ठीक जानता था, उन्होंने यह कहकर टाल दिया, जब पलटन का सरदार लूसियास आए आएगा तो तुम्हारी बात का निर्णय करूँगा। और सूबेदार को आज्ञा दी कि पौलुस को कुछ छूट में रखकर रखवाली करना और उसके मित्रों में से किसी को भी उसकी सेवा करने से न रोकना। कुछ दिनों के बाद फेलिक्स अपनी पत्नी द्रुसिल्ला को, जो यहूदिनी थी, साथ लेकर आया और पौलुस को बुलवाकर उस विश्वास के विषय में जो मसीह यीशु पर है उससे सुना। जब वो धर्म और संयम और आने वाला न्याय की चर्चा कर रहा था तो फेलिक्स ने भयभीत होकर उत्तर दिया, अभी तो जा, अवसर पाकर मैं तुझे फिर बुलाऊंगा। उसे पौलुस से कुछ रुपये मिलने की भी आशा थी, इसलिए और भी बुला बुलाकर उससे बातें किया करता था। परंतु जब दो वर्ष बीत गए तो पुरकियुस फेस्तुस फेलिक्स की जगह पर आया और फेलिक्स यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पौलुस को बंदी ही छोड़ गया। इस वचन से आज हम मनन करेंगे परमेश्वर की बड़ा अनुग्रह। इसके बारे में हम देखते हैं। हमारा परमेश्वर दया का धनी है। अपने एकलौते बेटे को हमारा लिए वो दिया, हमारे ऊपर वो प्रेम किया। उस प्रेम के कारण हम लोग आज छुटकारा हुए हैं। हमारे ऊपर वो बहुत प्रेम किया, उनके अनुग्रह के द्वारा ही हम उद्धार पाए हैं करके हम इफिसियों में देखते हैं। और यहाँ भी हम देखते हैं पौलुस के जीवन को हम देखेंगे तो पौलुस ऐसे ही एक आदमी था, कलीसिया को सता रहा था, विश्वासी लोगों को सता रहा था। इतना ही नहीं, उनको मारता था, पीटता था और हत्या भी किया था करके हम देख सकते हैं। ऐसे एक आदमी के ऊपर परमेश्वर अपना अनुग्रह को प्रकट किया, अपना प्रेम को प्रकट किया, उनको चुन लिया, माँ के गर्भ से पौलुस को चुन लिया और पौलुस को ऐसे सेवकाई दिया अन्य जाति लोगों को सुसमाचार बताने के लिए, आंख में रोशनी लाने के लिए, जो अंधकार में पड़े हुए लोगों को आंख रोशनी दिखाने के लिए, जो बांधे हुए लोगों को छुटकारा देने के लिए परमेश्वर उनको बुलाया। जो बुलाया परमेश्वर सच्चा है, हर जगह हर घड़ी पौलुस के साथ था परमेश्वर। हर बार उनको दर्शन के साथ बात किया, स्वप्न में बात किया, हर परेशानी से, हर मुश्किल से, हर संकट से परमेश्वर पौलुस को बचाया करके हम देख सकते हैं। वो यरूशलेम आया, बहुत साल के बाद वो यरूशलेम आया। यरूशलेम में भी जाकर उनको क्या क्या होगा करके भविष्यवाणी भी बता गया पहले ही। आज इधर इस चैप्टर में हम देखते हैं पौलुस के विरोध में ये लोग कुछ दोष लगाते हैं, झूठ बोलते हैं करके हम वो, वो एक से लेके नौ वचन तक हम देख सकते हैं। पौलुस ऐसे ऐसे किया करके उनके ऊपर दोष लगाते हैं, झूठ बोलते हैं। उसको पौलुस क्या उत्तर दे रहा है करके दस वचन से हम देख सकते हैं। और इस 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 अध्याय में लास्ट में हम देखते हैं, लास्ट वचन में इसको सुनने के बाद फेलिक्स क्या करता है, क्या उनको जवाब दिया, क्या किया उनको, क्या उनको जेल से उनका आज़ाद किया क्या, नहीं तो नहीं किया क्या करके इस वचन में हम देख सकते हैं। पहले हम देखते हैं इनके ऊपर क्या झूठ बात बोला करके। वो लोग कहते हैं ये ऐसा ही काम करता है, मंदिर को अशुद्ध किया है करके बोलते हैं, और यहूदियों को बलवा किया, और यीशु मसीह को यहाँ बोलते हैं नासरियों को के कुपंद का मुख्य पाया करके उनके ऊपर कुछ दोष लगाया। उसके बाद उसको पौलुस उत्तर दे रहा है, वो भी बोल रहा है मैं आनंद से अपना प्रत्युत्तर देता हूँ करके आनंद के साथ प्रत्युत्तर दे रहा है। वो कहता है पहले आप जान लेने का मैं यरूशलेम आकर कितना दिन हुआ, बारह दिन हुआ। देखिए बारह दिन में तो पाँच दिन तो यहाँ जेल में था और एक दिन तो यरूशलेम की जेल में था, तो कितना दिन हो गया, छः दिन तो चला गया, और छः दिन ही था, छः दिन ही बाहर था, छः दिन जेल में था। वो पहले उनको बता दिया। और ये बता रहा है मेरे बारे में ये लोग बोलते तो वो लोग मेरे सामने आके वो लोग प्रमाणित कर सकते हैं, ऐसे करके वो बोलता, लेकिन वो लोग कर नहीं पाएंगे। और ये कहता है जो मेरा बाप दादाओं के परमेश्वर को सेवा में करता हूँ और जो व्यवस्था है, जो भविष्यद्वक्ताओं को पुस्तक में लिखा है, उस सबको मैं विश्वास करता हूँ और परमेश्वर से भी मैं आशा रखता हूँ, और जो आप रखते हैं वैसे मैं भी रखता हूँ। और बोलता है जो धर्मी और अधर्मी दोनों को जी उठने के बारे में होता है वो आप, आप भी विश्वास करते हैं, मैं भी विश्वास करता हूँ। और, और ये, ये कहता है परमेश्वर के और मनुष्य के ओर में भी मैं विवेक मन से निर्दोष रहने के लिए मैं यत्न करता हूँ। ये भी बोल के वो बोलता है बहुत साल के बाद मैं यरूशलेम आया हूँ, वो इसलिए आया हूँ मैं अपने लोगों को दान देने के लिए और भेंट चढ़ाने के लिए मैं आया हूँ। मुझे मंदिर में और शुद्ध दशा में जो मैं मुझे शुद्ध कर रहा था उस समय भीड़ के साथ और बिना दंगा करते हुए भेंट चढ़ाने पाया। मतलब मैं अकेला ही था, कोई भी वहाँ भीड़ नहीं था, कोई किसी के साथ में नहीं था, मैं अकेला ही था। और बोलता है आसिया का कुछ लोग मुझे देखा, मतलब वहाँ के कुछ लोग ने मुझे देखा, अगर वो लोग कुछ बोले तो वो लोग भी इधर आके बताना चाहिए था करके वो बोल रहा है। उसको ये सब कुछ फेलिक्स सुन रहा था, क्योंकि वो जानता है ये सब बातों को। और वो कहता है एक ही बात है, मरे हुओं के जी उठने के विषय में कही थी, बस यही मैंने बोला और आज तुम्हारा सामने भी मुकदमा हो रहा है, यही बात है। तो ये सब बात फेलिक्स ने सुना और ये कहता है ठीक है, ठीक ठीक वो जानता है, ये सब बातों को वो जानता है मरे हुए से जी उठने के बाद, क्योंकि वो है यीशु मसीह के बारे में पौलुस बता रहा है, मरे हुए में से जी उठ के कौन है? पहला है हमारा यीशु मसीह है, वो मरा, तीसरा दिन जी उठा, वही यहाँ पौलुस बता रहा है। इसके अलावा मैं और भी कुछ बातों को मेरे ऊपर दोष नहीं लगा पाएगा करके वो बता रहा है। और ये कहता है फेलिक्स, ठीक है तुम थोड़ी देर इधर ही रहना करके उसको जेल में ही छोड़ के चला गया। और वहाँ के सूबेदार से वो ये कहता है पौलुस को कुछ ऐसे ही बंधन जैसे नहीं रखना, उसको आज़ादी देना, और जो भी उनको देखने के लिए कोई आएंगे तो भी उनको छोड़ देना, उनको कुछ भी नहीं करना, उनको रोकना भी नहीं करके ये फेलिक्स बता के चला गया। कुछ दिन के बाद ये फेलिक्स क्या करता है, अपनी पत्नी को लेकर वहाँ आया। उस पत्नी है, उसकी पत्नी है यहूदनी थी, वो उनको लेके आया। वो लोग भी ये सब जानते हैं, जो जो नियम है, जो जो व्यवस्था है, जो भविष्यद्वक्ता लोग लिखा है, सब ये लोग जानते हैं। फिर भी देखिए वो अपनी पत्नी को लेके आके वो ये कहता है, विश्वास के विषय में जो मसीह यीशु पर करना है उसके बारे में बताओ करके पौलुस के पास वो बोलता है। पौलुस उनको ये सब बता रहा है। तभी ये दोनों बैठ के वो सुन रहे थे। ये फेलिक्स के जीवन को हम देखेंगे तो वो एक अच्छा आदमी नहीं था, वो एक गुलामी में गुलामी था, गुलामी से वो बाहर आया, मतलब गुलामी से वो आकर एक अधिकारी बना, इसलिए उसके अंदर भले अधिकारी है लेकिन जो गुलामी में था तब उसको क्या क्या किया वो, इसलिए दूसरे लोगों को भी वो करना चाहता था। अधिकार आ गया, मैं भी ऐसे ही करूँगा करके बहुत लोगों को सताया। वो एक अच्छा आदमी नहीं था और उनका जीवन भी इतना अच्छा नहीं था, उनका शादी का जीवन भी अच्छा नहीं था। तो वो दोनों इधर आए थे, वो भी वो भी ऐसे ही थी, ये भी ऐसे ही था। देखिए पापियों को बचाने के लिए हमारा यीशु मसीह आया, पापियों को बचाकर धर्मी बनाने के लिए यीशु मसीह आया, क्योंकि हम सब लोग पापी थे, हम सब लोग पाप में गिरे थे, पाप में मरे थे, हमें परमेश्वर जिलाया हमारा यीशु मसीह के द्वारा करके हम पता है हमको, इसलिए हम आज इधर है, हम यीशु मसीह में है तो हमारे लिए भी कोई आके सुसमाचार बताया। यहाँ भी देखिए वो खुद आके बोलता है मेरे को बताना। पौलुस वहाँ बैठकर ये दोनों जन जो पति पत्नी दोनों ही थे और इनके अलावा वहाँ कोई भी नहीं था, ये दोनों को वो सुसमाचार बता रहा है। सुसमाचार बोलने बोलते समय ये बात उनको सिखा रहा है। हम देखते हैं धर्म और संयम और आने वाले न्याय की चर्चा, ये सब सिखा रहा है। धर्म मतलब हम सब लोग पापी थे, हम लोग पाप में मरे थे, यीशु मसीह हमारे लिए पाप ठहराया, हमारा सब पापों को वो अपने जीवन में ले लिया, अपना शरीर पे लेकर वो मरा, वो तीसरा दिन जिंदा हो गया, आज भी जिंदा है। उनको आप विश्वास करेंगे, हम धर्मी बन जाते हैं। जो रीति रिवाज, जो नियम पालन करना, जो जो मूसा की द्वारा लिखा लिखा गया वो सब कुछ है, वो सब कुछ क्या है, यीशु मसीह के बारे में ही लिखा गया है। अभी यीशु मसीह हमारे लिए मर गया तो ये सब हमको करने का जरूरत नहीं। इनके ऊपर हम विश्वास करेंगे, उनका मृत्यु और पुनरुत्थान को हम विश्वास करेंगे, हम धर्मी हो जाते हैं करके यहाँ पौलुस धर्मी के बारे में सिखाया। और संयम, संयम मतलब ये इतना अच्छे आदमी नहीं था ना, वो बहुत एक एक सताने वाला एक आदमी था, तो इसलिए उनको कहता है संयम की आत्मा के बारे में। वो कैसे आएगा, वो अपने मन से नहीं आता है, हाँ मैं कंट्रोल कर दूंगा, मैं अपने को कंट्रोल रखूंगा करके कितना भी ये फेलिक्स बाहर दिखाया तो भी अंदर का मन तो वैसे कि वैसे ही रहता है। ये हमारे ओर से नहीं है, ये पवित्र आत्मा के ओर से ये संयम की आत्मा हमारे अंदर आता है। जब हम यीशु मसीह को विश्वास करते हैं, जो पवित्र आत्मा हमारे अंदर आकर मरे हुए से हमें जिलाता है, हम जिंदा हो जाते हैं, हमारे अंदर वो रहता है। पवित्र आत्मा के ओर से, पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारा हृदय में उंडेला गया, तो उंडेला गया उस प्रेम में हम बने रहते हैं, उस दाग उस दाखलता में हम बने रहते हैं, हम ये फल लाते हैं। ये आत्मिक फलों में से एक फल है ये संयम की आत्मा। ये संयम है वो फल है। जब हम परमेश्वर में, हम यीशु मसीह में हम बने रहते हैं, ये फल वहाँ से होती है। तो हमारा मन बदलता है, पवित्र आत्मा हमें कंट्रोल करता है। हम धर्मी होकर हमारा चाल चलन में भी पवित्र जीवन हम जिएंगे करके पवित्रता के बारे में यहाँ पौलुस बता रहा है। और बता रहा है जो आने वाला न्याय के बारे में।
जो धर्म धर्मी है, जो अधर्मी है, कोई भी हो, एक दिन परमेश्वर के सामने हमको खड़ा होना ही पड़ेगा। वो आने वाले हैं करके वो भी बता रहा है। बस ये सब सुनते सुनते फेलिक्स को भयभीत हो गया। तुरंत वो डर के मारे देखे वो उद्धार होने ही वाला था। वो नित्य, वो अनंत जीवन पाने के लिए वो तैयार होके ही आया। मतलब अनंत जी, जी, जीवन के लिए उसका मन तैयार भी हो रहा था, लेकिन देखिए वो डर के मारे वो बोल दिया नहीं नहीं अभी नहीं, बाद में एक समय आएगा तब मैं आऊँगा सुनूँगा करके वो उठ गया। देखिए परमेश्वर के बड़ा अनुग्रह फेलिक्स उनकी पत्नी के ओर भी आया, लेकिन वो लोग उनको माना नहीं, उनको स्वीकार नहीं किया, उनको छोड़ के वो उठ गया करके हम देख सकते हैं। वो कहता है अभी तो जा, अवसर पाकर मैं तुझे फिर बुलाऊंगा। देखिए फिर बुलाया, लेकिन कभी भी इनके बारे में नहीं बात किया। उनके मन में यही विचार था पौलुस से कुछ पैसा मिल जाएगा, घूस मिल जाएगा तो हम इसको छोड़ देंगे। यही बातों के लिए वो आया है, लेकिन ये परमेश्वर के बारे में, यीशु मसीह के बारे में वो सुनने के लिए वो नहीं आया। परमेश्वर का प्रेम विवश करता है करके पौलुस कहता है। इतना बड़ा अनुग्रह का प्रकटीकरण पाया हुआ पौलुस के सामने बैठ के उनको सुसमाचार सुनने के लिए दोनों को परमेश्वर मौका दिया, समय दिया, दोनों को इतना बड़ी अन-, बड़ा अनुग्रह प्रकट किया है, लेकिन वो देखिए वो लोग सुना नहीं। हमारा पौलुस के बारे में हम देखते हैं, उनको भी दमस्कुस जाने का रास्ता में परमेश्वर उनको दिखाई दिया, बात किया। ऐसे ही परमेश्वर का अनुग्रह एक एक के ऊपर प्रकट होता है। उनका अनुग्रह बड़ा है, बड़ा है। हम भी अपने जीवन को थोड़ा सोच के देखेंगे तो पता चलेगा हमारे ऊपर भी उनका अनुग्रह प्रकट हुआ है। जिस दिन हम यीशु मसीह को विश्वास किया, जिस दिन हम यीशु मसीह के अंदर आया, उस दिन को थोड़ा सोच के हम देखेंगे तो पता चलेगा हम ऐसे ही थे, हमको ढूंढ के यीशु मसीह आया। देखिए यहाँ हम देखते हैं परमेश्वर का प्रेम को, उनका अनुग्रह को वो तुच्छ जाना गया करके इधर देखते हैं। फेलिक्स उनको तुच्छ जाना, उसको स्वीकार नहीं किया। इसलिए पौलुस कहता है आज अनुग्रह का दिन है, आज उद्धार का दिन है, आज हम मसीह को स्वीकार करना। अगर आज परमेश्वर का वचन हमारे पास आता है, आप भी हमको स्वीकार करना, उसको बात मानना। यही हम देखते हैं परमेश्वर का अनुग्रह इतना बड़ा है, ये उनको विश्वास नहीं किया। उसके बाद पौलुस कुछ पैसा देगा करके उनको वो आते आते बात किया। फिर भी देखिए उनको जेल से उनको बाहर निकला ही नहीं, दो साल तक वहाँ ही रखा था। और देखिए उनकी जगह पर दूसरा अधिकारी आया, उनका नाम है फेस्तुस, वो आया तो तब भी तक भी ये फेलिक्स ने पौलुस को आज़ादी नहीं किया। यहाँ हम देख सकते हैं, लास्ट वचन में हम देख सकते हैं, फेलिक्स यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पौलुस को बंदी ही छोड़ गया। मतलब यहूदी लोगों को खुश कराने के लिए, अपना पद को बचाने के लिए वो पौलुस को छोड़ा नहीं। इतना ऐसा नहीं अगर पौलुस पैसा दे देता है उनको भी छोड़ देता है। इसका मतलब यहूदियों के लिए भी नहीं, पौलुस के लिए भी नहीं, किसी के लिए नहीं, अपना स्वार्थी, बस अपने को कुछ मिलना चाहिए, पद मिलना चाहिए, पैसा मिलना चाहिए, ऐसा ही करके एक जीवन बिताया। लेकिन वो यीशु मसीह को विश्वास नहीं किया करके हम देख सकते हैं। आज हम किस किस को हम सुसमाचार बोले हैं, हम उनके लिए प्रार्थना करेंगे, उनको भी परमेश्वर समय दिया, मौका देते हैं। हमारा परमेश्वर मौका देते रहते हैं, हमको भी मौका देते हैं। आज भी हमें मौका मिला, जो जो हम परमेश्वर के बातों को विश्वास नहीं किया, जो जो परमेश्वर बातों को हम माना नहीं, आज भी हमारे लिए भी मौका मिल रहा है। जो जो लोग अभी तक स्वीकार ही नहीं किया उनको भी मौका मिल रहा है। हमारा परमेश्वर आने वाले हैं, यीशु मसीह आने वाले हैं हमको लेके जाने के लिए। हम विश्वास के साथ जब तक हम परमेश्वर का आगमन निकट है तब तक हम परमेश्वर आने समय तक, हमारा यीशु मसीह आने समय तक, उनके आगमन तक हम जिस जिसको बोल सकते हैं हम सुसमाचार बताना, बताते रहना। हालेलुया। हम हम इसके लिए हम बुलाए गए हैं। परमेश्वर को प्रेम को हमको बांटना है। आइए हम प्रार्थना करेंगे। हे परमेश्वर पिता, आपका बड़ा अनुग्रह के लिए धन्यवाद। हमारे ऊपर आप प्रकट किया पिता, पापियों के ऊपर आप प्रकट किया प्रभु। विश्वास करने के लिए, स्वीकार करने के लिए आपको अपने जीवन में प्रभु हालेलुया विश्वास करने के लिए सबको प्रभु मदद कीजिए। जि, जितनी लोग अभी तक सुना नहीं है प्रभु, उन लोग भी सुने आपके बारे में प्रभु, विश्वास करें, आपके ऊपर विश्वास करें, आपका मृत्यु और पुनरुत्थान के ऊपर विश्वास करने के लिए पिता मदद कीजिए। और भी प्रभु हमें भी प्रभु प्रकटीकरण दीजिए पिता। हालेलुया। आपके हाथों में प्रभु हम सबको समर्पण करते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।